Good morning students, welcome to online classes. Saint Angels Public School Baghpat, standard 10th, subject S.ST, unit economics, chapter number 2, sectors of the Indian economy. Last video में हम पढ़ रहे थे कि जो तीनों सेक्टर हैं उन्हें कैसे कंपेयर किया जाता है। तो तीनों सेक्टरों को कंपेयर करने के लिए जो भी गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस होती है उनकी वैल्यूज़ को एडअप किया जाता है, लेकिन जो वैल्यू हम ऐड करते हैं वो वैल्यू सिर्फ और सिर्फ फाइनल गुड्स की ऐड करते हैं, इंटरमीडिएट्स की गुड्स की वैल्यू को हम ऐड नहीं करते। तो लास्ट वीडियो हमने स्टडी किया कि इंटरमीडिएट गुड्स क्या है। इस वीडियो में हम आगे स्टडी करेंगे final goods. Final goods are those goods which are used either for final consumption और फॉर कैपिटल फॉर्मेशन। तो फाइनल गुड्स क्या है? फाइनल गुड्स वो सामान है जो फाइनल कंजप्शन के लिए यूज़ किए जाते हैं, यानी कि अब ये पूरी तरह से तैयार हैं और इनको इस्तेमाल किया जा सकता है, और फॉर कैपिटल फॉर्मेशन या फिर उनका इस्तेमाल पूंजी निर्माण में किया जाता है। This are not resold, इन्हें बीच में दोबारा नहीं बेचा जाता। In short, final goods have crossed the boundary line of production and are ready for the use by the final user. तो हम ये भी कह सकते हैं कि जो फाइनल गुड्स हैं वो सारी बाउंड्री लाइन ऑफ प्रोडक्शन की, यानी कि निर्माण की जितनी भी रेखाएं हैं वो सारी पार कर चुके हैं और वो फाइनल यूज़ के लिए तैयार हैं। Cloth, air conditioner and refrigerator are example of final goods. तो फाइनल गुड्स के कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे दी हैं, जैसे क्लॉथ है, कपड़ा है, एयर कंडीशनर है और रेफ्रिजरेटर है। ये सारी line of production, boundary line of production cross कर चुके हैं। They are the final product. ये पूरी तरह से तैयार है और कंज्यूमर इनका डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकता है। As already discussed, while estimating performance of a sector, only the value of final goods and service is to be used. जैसे हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि जब हम किसी भी सेक्टर के परफॉर्मेंस को एस्टिमेट करते हैं तो हम सिर्फ और सिर्फ फाइनल गुड्स और सर्विस को ही इस्तेमाल करते हैं। This is to avoid double Double counting. The counting of the value of a product more than once is called double counting. तो हम सिर्फ फाइनल गुड्स की वैल्यू क्यों इस्तेमाल करते हैं? वो इसलिए करते हैं ताकि डबल काउंटिंग ना हो, किसी भी चीज़ की वैल्यू को दो बार ना गिना जाए। The counting of the value of a product more than once is called double counting. तो किसी भी प्रोडक्ट की वैल्यू को एक से ज़्यादा बार अगर हम काउंट करते हैं तो उसे डबल काउंटिंग कहा जाता है। This leads to over estimation of the value of goods and service produced. Let us understand the concept with an example. तो डबल काउंटिंग क्या है, इसको और बेहतर तरीके से समझने के लिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल दी गई है। A farmer produce one ton of wheat and sell it for rupees hundred to a flour mill. एक किसान है जिसने एक टन अनाज पैदा किया और उसे एक फ्लोर मिल को हंड्रेड रुपीज़ में सेल किया। As far as farmer is concern the sale of wheat is a final sale for him. अगर किसान की बात करें तो किसान के लिए अनाज, ये जो पैदावार उसने की है अनाज की, उसको फ्लोर मिल को बेचना उसके लिए फाइनल सेल है। But purchase of wheat by flour mill is an intermediate good. लेकिन फ्लोर मिल ने जो ये वीट किसान से ख़रीदा है उसके लिए वीट एक इंटरमीडिएट गुड है। He convert wheat into flour and sell it to a baker for rupees one fifty. अब ये जो फ्लोर मिल है, ये जो आटा चक्की है, ये इस अनाज को पीसकर उसका आटा तैयार करेगा और उसे एक बेकर को वन फिफ्टी रुपीज़ में सेल कर देगा। The flour mill treats the flour as a final product. अब फ्लोर मिल वाले के लिए भी, आटा चक्की वाले के लिए जो उसने अनाज से अनाज को पीसकर आटा तैयार किया वो उसके लिए फाइनल प्रोडक्ट है। लेकिन बेकर के लिए जो आटा उसने आटा चक्की वाले से लिया है वो एक इंटरमीडिएट गुड है। The baker sell the bread to the shopkeeper for rupees two hundred and the shopkeeper sell to the consumer for rupees two fifty. तो ये जो बेकर है वो इस आटे से ब्रेड तैयार करेगा और दुकानदार को टू हंड्रेड रुपीज़ में बेच देगा और दुकानदार उस ब्रेड को ग्राहक को टू फिफ्टी रुपीज़ में बेचेगा। Value of output, farmer hundred rupees plus flour mill one fifty rupees plus baker two hundred rupees plus shopkeeper two fifty rupees equal seven hundred. तो अगर हम ये वैल्यू एडअप करते हैं तो हमें यहाँ पर सेवन हंड्रेड रुपीज़ प्राप्त होते हैं। So while calculating national income only the value of final output that is two fifty should be included, not seven hundred. तो जब हम नेशनल इनकम को कैलकुलेट करते हैं तो हम सिर्फ फाइनल आउटपुट की वैल्यू लेते हैं। तो यहाँ पर जो फाइनल आउटपुट था वो टू फिफ्टी रुपीज़ था, तो हम सिर्फ टू फिफ्टी रुपीज़ को ऐड करेंगे, ना कि सेवन हंड्रेड को।
Now after understanding the concept of intermediate and final good, let us come to gross domestic product. तो अब हमने इंटरमीडिएट गुड्स और फाइनल गुड्स इन दोनों के बारे में जानकारी हासिल की, दोनों के बारे में स्टडी किया। अब इसके बाद हम बात करेंगे GROSS DOMESTIC PRODUCT की। Gross domestic product is the market value of the final goods and service produced within the domestic territory of a country during one year. तो जीडीपी क्या है उसकी डेफिनेशन हमें दी हुई है। Gross domestic product is the market value of the final goods and service. तो जीडीपी उन सभी फाइनल गुड्स और सर्विस की वैल्यू है, मार्केट वैल्यू है, जो देश की डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर विद इन ए कंट्री एक साल के दौरान तैयार की गई है। They are both resident as well as non resident producer within the domestic territory of a country. तो देश में जो लोग बसे हुए हैं या देश के बाहर के जो लोग इंडिया में रह रहे हैं, जो यहाँ पर सामान तैयार करते हैं, उनके द्वारा एक साल के अंदर तैयार किया गया जो भी सामान या सेवाएँ हैं उनकी वैल्यू को हम जीडीपी कहते हैं। In India for example there are many international bank as well as multinational company. Bharat के अंदर अगर हम बात करें तो बहुत सारे इंटरनेशनल बैंक हैं, अंतर्राष्ट्रीय बैंक यहाँ पर हैं। उसके साथ साथ बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनी भी इंडिया के अंदर हैं। Gross domestic production include the market value of the final goods and service produced by all such producers. तो जीडीपी के तहत हम जो भी फाइनल गुड या सर्विस प्रोड्यूस की गई है इनके द्वारा देश के अंदर, उन सबको इंक्लूड करते हैं। In India the mammoth task of measuring GDP is undertaken by a central government ministry. Bharat के अंदर जीडीपी को कैलकुलेट करने का जो मेमो टास्क है, ये जो काफ़ी डिफ़िकल्ट वर्क है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट मिनिस्ट्री, केंद्र सरकार मंत्रालय द्वारा किया जाता है। This ministry with the help of various government departments all of all of all the Indian states and union territory collect information relating to total volume of goods and service and their prices and then estimate the GDP. तो ये जो मंत्रालय है वो भारत के जो विभिन्न राज्य हैं और यूनियन टेरिटरीज हैं उनके अलग-अलग सरकारी डिपार्टमेंट से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करती है, जो भी वहाँ पर सामान या सेवाएँ तैयार की गई हैं और उनके जो प्राइसेस हैं उसके बारे में, उसके बाद जीडीपी की कैलकुलेशन की जाती है। We will discuss the chapter further in next online class. Till then, stay connected. Have a nice day. Thank you.